पूरे NDA के लिए तैयारी कर रहे हो?
सर जस्ट स्टार्ट करनी थी।
स्टार्ट कर रहे थे। कुछ आइडिया है बच्चे सिलेबस वगैरह का?
No sir.
नहीं। देखो, NDA में अगर हम बात करें तो जैसे कि तुम्हारा मैथ्स पूछ रहा होता है। मैथ्स में तुम्हें आइडिया होगा कि बच्चे जो मैथ्स होता है ना, वो अप टू ट्वेल्थ बेस तक होता है। ठीक है, यानी इसमें इलेवेंथ क्लास में जो मैथ्स हम पढ़ते हैं वो, ट्वेल्थ क्लास में जो मैथ पढ़ते हैं वो, और थोड़ा बहुत पोर्शन नाइन्थ और टेंथ क्लास का, ये हमारा मैथ्स का सिलेबस होता है। उसके अलावा तुम देखेंगे तो क्या होता है कि फिजिक्स पूछ रहा होता है। देखा है कोई पेपर लास्ट ईयर का?
यस यस सर, देखा है, उसमें फिजिक्स भी होती है।
हाँ, ठीक है ना, फिजिक्स पूछ रहा होता है, मैथ्स पूछ रहा होता है, ठीक है। और उसके अलावा तुम देखोगे तो जैसे हिस्ट्री पूछ रहा होता है, हिस्ट्री पॉलिटी, ठीक है ना, मतलब जो तुम्हारी जनरल नॉलेज होती है ना, इसको तुम पढ़ते हो जीएस करके, वो सब पूछ रहा होता है। और उसके अलावा इंग्लिश का एग्जाम होता है। ठीक है, मतलब काफी वास्ट सा सिलेबस होता है। अगर उसमें मैं बात करूँ, जैसे मेरा सब्जेक्ट है मैथ्स, तो मैथ्स में तुम्हें वही सब पढ़ना है। तुमने ट्वेल्थ हुआ है तुम्हारा? Twelfth ten plus two appearing हो बच्चे?
Yes sir. यस सर, मैं ट्वेल्थ में ही हूँ।
ठीक है, तो तुम्हें सिलेबस का तो अपने आइडिया है ही, ऑलमोस्ट सिलेबस वही है जो तुम इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हो, एनसीईआरटीज में या आर डी शर्मा या जो भी बुक तुमने पढ़ी होगी। ठीक है, चलो तो बात करते हैं एक टॉपिक की। क्या पढ़ना चाहोगे? एक छोटा टॉपिक यहाँ से उठाते हैं, ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री का आइडिया है कुछ?
Yes sir.
चलो, अब ट्रिग्नोमेट्री पे अगर हम बात करें तो नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ चारों ही क्लासेस को टच करती है ट्रिग्नोमेट्री। अब यहाँ पे एक चीज हमें समझनी होगी, जैसे हम लोग ट्वेल्थ क्लास में मैथ पढ़ते हैं, तो ट्वेल्थ क्लास में हमारे पास क्या होता है कि टाइम बहुत होता है। हमारा जो एग्जाम होता है वो तीन घंटे का होता है, और हमारे पास क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए काफी टाइम होता है। लेकिन यहाँ पे सारा मुद्दा क्या है कि टाइमिंग हमारे पास इतना नहीं होगा और क्वेश्चंस भी ज्यादा होंगे, लेकिन यहाँ क्या होंगे, मल्टीपल क्वेश्चन पूछेगा, यानी ऑप्शन के आंसर हमें दे रखे होंगे। ठीक है, तो जैसे अगर मैं ट्रिग्नोमेट्री की बात करूँ तो सबसे पहला क्वेश्चन ही अगर मैं तुमसे पूछूँ तो एक क्वेश्चन मैं बोर्ड पे लिख रहा हूँ।
ठीक है, तो बच्चे तुम्हें इसकी अप्रोच क्या होगी एक बार बता पाओगे? पेपर पेन लेके बैठे हो?
Yes sir.
ठीक है, एक बार इसे ट्राई करो जरा और मेरे को आंसर बताओ क्या आंसर बनेगा। खुशबू आ रहा है कुछ answer?
Yes sir, trying, wait.
Okay
Sir, my sec A minus tan A uh, is equals to, it's coming 1 upon 5.
okay, sec A minus tan theta equal to one upon five, यही कह रहे हो ना?
Yes sir.
ठीक है, वेरी गुड। अब यहाँ पे क्या होगा, टेन थीटा का हो जाएगा। ठीक है, तो तुम लोग कहेंगे two sec theta is equal to कितना, five plus one upon five, this is twenty six by five. Okay, तो सेक थीटा अपने पास आ गया, या फिर cos theta is equal to कितना हो जाएगा, फाइव बाय थर्टीन। ठीक है, उसके बाद हम ट्राइंगल की बात करेंगे तो कॉस थीटा क्या होता है, perpendicular upon base. Cos theta होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस हो गया फाइव, हाइपोटेनियस हो गया थर्टीन। इसको सॉल्व करेंगे तो खुशबू ट्वेल्व बनेगा। कितना बनेगा, ट्वेल्व। ठीक है, और साइन थीटा बराबर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व बाय थर्टीन। ऐसे ही कर रहे होंगे बच्चे।
Yes sir.
चलो, मतलब तुम्हें थोड़ा बहुत आइडिया है ट्रिग्नोमेट्री वगैरह का, है ना?
Yes sir.
चल अब देखो तुम्हें आइडिया है तो पढ़ाना थोड़ा सा आसान हो जाएगा। तो इसमें क्या है कि हमें जो अप्रोच लेनी होती है, अब जैसे कुछ लोग क्या करेंगे कि इसको वन अपॉन कॉस करेंगे, साइन बटे कॉस करेंगे, वहाँ से भी आंसर बन जाएगा, लेकिन सॉल्व करना बहुत मुश्किल हो जाएगा और दूसरा टाइम टेकिंग हो जाएगा। तो हमें चीज़ों को ऐसे सीखना होता है कि चीज़ें टाइम के अंदर सॉल्व हो पाए, टाइम के अंदर सॉल्व हो पाए, ठीक है। एक क्लियर अप्रोच हमारे पास होनी चाहिए। तो जैसे इस क्वेश्चन में हमने डील किया तो ये आइडेंटिटी बेस्ड क्वेश्चन था और सीधा हमने लिख के क्या कर लिया, सॉल्व कर लिया, ठीक है। तुम्हें कुछ ही टॉपिक में दिक्कत है क्या?
Yes sir.
कोई टॉपिक ऐसा जो बहुत मुश्किल लगता हो?
सर इसी की वेरिएशंस में अगर कोई टफ क्वेश्चन आ जाए तो फिर वो जाता है थोड़ा कि नहीं कर पाती ट्रिगो।
अच्छा अच्छा, ठीक हो भाई। चल अब जैसे बच्चे हम लोग बात करें, मैं कुछ क्वेश्चंस और ट्रिगो के डिस्कस करूँ। क्वेश्चन है sine square one plus sine square two and sine square eighty nine, ठीक है। तो क्या इसका आंसर हो पाएगा?
नो सर, मेरे से यही वाले में फंस जाऊँगी।
अब इसको समझते हैं। Sine square one plus sine square two plus sine square three and up to dot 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 sine square eighty nine. तो जैसे हमारा मैथ्स स्टार्ट होता है तो सबसे पहले तीन फॉर्मूले तुमने पढ़े होंगे टेंथ क्लास में। Sine square theta plus cos square theta equal to one, एक ये आइडेंटिटी सबसे पहले पढ़ी होगी। फिर उसके बाद तुमने दूसरी आइडेंटिटी पढ़ी होगी one plus tan square theta equal to sec square theta. और एक थर्ड आइडेंटिटी हमने पढ़ी है one plus cot square theta is equal to cosec square theta. सही है। सबसे पहले हम इस पे बात करेंगे कि यहाँ पे हमारे एग्जाम में कौन-कौन से क्वेश्चन बनाता है और वो जो क्वेश्चंस पूछता है उनको विद इन टाइम हम लोग कैसे सॉल्व कर पाए। तो sine square theta plus cos square theta equal to one, मुझे आइडिया है कि खुशबू इतना तुम्हें पता होगा, ठीक है ना, वैसे भी तुम ठीक लग रहे हो पढ़ने में। तो sine square theta plus cos square theta कितना होता है, वन। यहाँ तक कोई डाउट है क्या?
No sir.
नो। अब इसी को बच्चे मॉडिफाई करके ना दो फॉर्मूले और बनाते हैं, क्या कि sine square A plus sine square B भी वन होता है, लेकिन कब, if A plus B equal to ninety. ठीक है, हमें चीजों को ऐसे सॉर्ट करके पढ़ना पड़ेगा ताकि हमारे दिमाग में क्लियर अप्रोच रहे। तो A plus B equal to अगर 90 हो तो sine square A plus sine square B भी क्या होता है, वन। या यहीं से दूसरी अप्रोच बनेगी कि इस A plus B equal to 90, तो यहाँ से cos square A plus cos square B is equal to कितना, वन।
ठीक है, ये कैसे बना तुम समझ पाते होगे बच्चे कि जैसे ये साइन स्क्वायर ए है और हम लोग बात करें कॉस स्क्वायर ए, तो तुमने देखा कि ए प्लस बी अगर 90 होगा तो इसको कर पाओगे साइन स्क्वायर ए और इसे कर पाओगे कॉस स्क्वायर 90 माइनस बी। खुशबू आ रही बात समझ? अगर ए प्लस बी कितना हो 90 हो और हमें पता है कि sine square A plus cos square A कितना होता है 1, तो हमें पता है कि ए की जगह 90 माइनस बी रख सकते हैं और कॉस 90 माइनस थीटा क्या होता है साइन थीटा।
Yes sir.
तो यहाँ से फॉर्मूला वही बन जाएगा जो मैं बता रहा हूँ कि sine square A plus sine square B, sine square A plus sine square B, ये क्या हो जाएगा 1। बस शर्त है क्या कि ए प्लस बी क्या होना चाहिए 90। क्या ये छोटा पॉइंट बच्चे क्लियर हुआ?
Yes.
ठीक है, तो हमें क्या करना होता है कि हमारे पास ना सारा खेल होता है टाइमिंग का, हमें विद इन टाइम के अंदर आंसर देना होता है। तो हमें चीजों को थोड़ा सा ऐसे करके देखना होता है कि हमें क्लियर अप्रोच मिले। क्या मिले हमें? क्लियर अप्रोच मिले। तो बार बार हमें किसी को सॉल्व करके नहीं दिखाना है, हमें अब आगे से क्या ध्यान रखना है, क्या हमें सीधा ध्यान रखना है कि sine square A plus sine square B भी क्या होता है 1। बस शर्त है कि ए प्लस बी क्या होना चाहिए 90। ठीक है, एज ए फॉर्मूला कह लो, एज ए ट्रिक कह लो, एज ए शॉर्ट ट्रिक कह लो, ये तुम्हें ध्यान रखना पड़ेगा। जब ये छोटे छोटे कॉन्सेप्ट दिमाग में चलेंगे तो क्वेश्चन करना आसान हो जाएगा। तो sine square A plus sine square B भी क्या होगा 1, बस शर्त है ए प्लस बी कितना हो 90। मेरे हिसाब से खुशबू ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा।
Yes.
चल अब क्वेश्चन पे आते हैं बच्चे। अब अपने पास ये क्वेश्चन है, या मैं एक दूसरा क्वेश्चन तुमसे पूछूँ कि बच्चे sine square 1 plus sine square 89, तो इसका आंसर कितना बनेगा? कितना बनेगा?
Sir one.
1, क्योंकि अभी हम सीख के आए कि sine square A plus sine square B भी 1 होगा अगर ए प्लस बी कितना हो 90। ठीक है, अब जरा ध्यान देना बच्चे, 1 से लेके 89 तक जा रहे हैं तो टोटल टर्म्स कितनी है 89।
Eighty nine.
Sine square 1, sine square 2, sine square 3, sine square 4, और ये कहानी कहाँ तक जा रही है? साइन स्क्वायर 89 तक जा रही है। तो टोटल जो टर्म्स है वो कितनी है? 89 है। क्या बच्चे तुम मुझे इसमें मिडिल टर्म बता पाओगे क्या होगी? इसकी मिडिल टर्म कौन सी होगी बच्चे बता पाओगे?
Thirty one.
वन होगी मिडिल टर्म। देखो वन से लेके एट्टी नाइन तक हम जा रहे हैं, वन से लेके एट्टी नाइन तक हम जा रहे हैं, ठीक है। तो तुम देखना इसकी मिड में एक टर्म आएगी साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव। इसके मिड में टर्म क्या आएगी? Sine square forty five. Eighty nine terms है, eighty nine terms,
Sir forty five forty four.
हाँ अगर एट्टी नाइन टर्म्स है तो इसके मिड में आएगी फोर्टी फाइव फाइव, इससे पहले रहा होगा साइन स्क्वायर फोर्टी फोर, इसके बाद रहा होगा साइन स्क्वायर फोर्टी सिक्स। अब मैं थोड़ा समझाने की कोशिश करूं तुम्हें तो जरा ध्यान दो बच्चे, यहां से यहां तक कितनी टर्म्स होंगी? फोर्टी फोर टर्म्स होंगी। और यहां से यहां तक भी कितनी टर्म्स होंगी? फोर्टी फोर। खुशबू ये बात समझ में आ रही है क्या
Yes sir.
बच्चे? ये बात समझ में आ रही है क्या?
Yes sir.
ठीक है ना, एटी नाइन टर्म्स हैं तो तुम एटी नाइन टर्म्स में देख पा रहे होगे फोर्टी फोर टर्म्स इधर, फोर्टी फोर टर्म्स इधर, और बीच में होगा साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव। अब ध्यान देना, जैसे इधर साइन स्क्वायर वन है तो इधर साइन स्क्वायर एट्टी नाइन है, तो sine square one plus sine square eighty nine, इसका मतलब इसकी वैल्यू वन बन जाएगी। अगर इधर साइन स्क्वायर टू है तो इधर में इससे पहले साइन स्क्वायर एट्टी एट होगा, ठीक है ना।
Yes sir.
तो जैसे उधर साइन स्क्वायर वन है तो इधर कितना है साइन स्क्वायर एट्टी नाइन। हम अभी सीख के आए कि अगर a plus b equal to ninety हो, a plus b equal to कितना हो नाइनटी, तो sine square a plus sine square b कितना होता है वन। वैसे ही यहाँ पे टू है और यहाँ कितना है एट्टी एट, तो तुम लोग कहेंगे sine square two plus sine square eighty eight, ये भी मिला के कितना हो जाएगा वन। खुशबू आ रही बात समझ?
Yes sir.
तो ये जो फोर्टी फोर टर्म्स हैं बच्चे, ये इन फोर्टी फोर टर्म्स के साथ मिलके फोर्टी फोर पेयर बना लेंगे, और फोर्टी फोर पेयर्स के साथ हमारे पास क्या बचेगा साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव। और तुम्हें पता है एक पेयर की वैल्यू क्या होती है वन, तो फोर्टी फोर जो पेयर हैं इनकी वैल्यू तो फोर्टी फोर हो गई, क्योंकि एक पेयर की वैल्यू वन बनेगी। और साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव कितना होता है? साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव कितना होता है बच्चे?
One upon two.
One upon root two, और इसका कर देंगे हम लोग स्क्वायर, तो ये बन जाएगा forty four plus one by two, तो अपना आंसर बनेगा forty four one by two. बताओ ये क्लियर हुआ है नहीं?
Yes sir.
ठीक है, तो ये छोटी छोटी अप्रोच पे हमें काम करना पड़ेगा कि आखिर इसको एग्जाम में कैसे सॉल्व करना है। तो मेरे हिसाब से तुम्हें समझ में आ गया, केवल एक फॉर्मूले से बात नहीं बनेगी। Sine square theta plus cos square theta equal to one होता है, वेरी गुड। लेकिन उसके अलावा देखेंगे तो sine square A plus sine square B ये भी क्या होता है, वन। वैसे ही cos square A plus cos square B भी क्या होता है, वन। बस शर्त है क्या कि ए प्लस बी कितना होना चाहिए, नाइन। ठीक है, तो ऐसे ही फॉर्मूले को हमें एलेबरेट करके पढ़ना है और एक क्लियर अप्रोच को दिमाग में रखना है ताकि ऐसा मुश्किल क्वेश्चन आए तो हम लोग सीधा आंसर मार्क कर दें। ठीक है, आगे बढ़ें खुशबू, आगे बढ़ें क्या?
Yes sir.
चलो अब दूसरा क्वेश्चन मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं बच्चे, इसका आंसर देना। इसका आंसर दो खुशबू, क्या आंसर बनेगा?
सर अगर हम इसमें वो फॉर्मूला लगाएं तो आंसर तो वन ही आएगा अगर प्लस करें बाद में टर्म्स को तो।
वन क्यों आएगा बच्चे? कंप्लीट क्वेश्चन
अगर एंड एंड की टर्म्स ले तो।
कंप्लीट क्वेश्चन का आंसर कितना आएगा? चलो हमने एक ही फॉर्मूले पे बात करी अभी तक बच्चे, क्या कि हमारा मेन फॉर्मूला था sine square theta plus cos square theta equal to one. ये तो हमने अच्छे से पढ़ रखा है। इसी में हमने सीखा कि अगर a plus b equal to ninety हो, ए प्लस बी कितना हो नाइन्टी, तो sine square A plus sine square B भी क्या होता है वन। ठीक है, और इसी से एक चीज हमने और जानी कि cos square A plus cos square B भी क्या होता है वन, लेकिन शर्त है कि ए प्लस बी कितना होना चाहिए नाइन्टी। अब जरा देखना, यहां साइन स्क्वायर फाइव है और यहां साइन स्क्वायर कितना है एट्टी फाइव, तो इसकी वैल्यू कितनी बनेगी
सर वन।
वन। यहां साइन स्क्वायर टेन है और यहां साइन स्क्वायर एट्टी, इसकी वैल्यू कितनी बनेगी कितनी बनेगी इसकी वैल्यू?
One.
वन। ठीक है, और यहाँ साइन स्क्वायर कितना है? थर्टी। तो देखो वन ये हो गया, वन ये हो गया, और साइन थर्टी की वैल्यू बच्चे तुम्हें पता है कितनी होती है? वन बाय टू, और इसका क्या है?
By two.
स्क्वायर। तो ये बनेगा two plus one by four, तो ये हो गया nine by four. Nine by four इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा। बताओ समझे या नहीं?
Yes sir.
ठीक है, कुछ क्लियर हुआ कहानी?
Yes sir.
चल, तो कुल मिला के एक फॉर्मूले पे हम लोग काम कर रहे हैं, सिर्फ एक फॉर्मूला कि if A plus B equal to ninety तो sine square A plus sine square B कितना होता है? वन। ठीक है, उसी पे हमने पूरी कहानी को ड्राइव किया और हम लोग समझते जा रहे हैं। चल आगे बढ़ेंगे थोड़ा सा, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलें।
Yes sir.
चल खुशबू इस क्वेश्चन का जवाब देना, जवाब देना बच्चे, क्या आंसर बनेगा इस क्वेश्चन का?
Eighty five upon two.
Eighty five upon two.
Two.
नहीं, समझो थोड़ा सा। सबसे पहले हमने समझा कि एक पेयर की वैल्यू वन बनती है, तो सबसे पहले जरा देखेंगे कितनी टर्म्स हैं। Sine square five, sine square ten, sine square fifteen, sine square, और इसके बीच में होगा कहीं ना कहीं साइन स्क्वायर फोर्टी फाइव। बच्चे तुम ये बता सकते हो फोर्टी फाइव से पहले कितनी टर्म्स होंगी?
Forty four.
फोर्टी फोर क्यों होंगी? फाइव, फाइव है, फाइव के बाद टेन है सीधा।
अगर ऐसे उंगलियों पे काउंट करें तो फाइव है, फाइव के बाद कितना है बच्चे? टेन है, फिफ्टीन होगा, ट्वेंटी होगा, twenty five, thirty, thirty five और फोर्टी। तो खुशबू ऐसे उंगलियों पे भी काउंट करेंगे तो एट टर्म्स नहीं होंगी क्या ये? पहले बताओ ये पॉइंट क्लियर हो रहा है कि नहीं?
Yes sir.
समझ आ रही है ना बात? फिर ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five और फोर्टी, और तब जाके आएगा साइन फोर्टी फाइव। ठीक है, वैसे ही यहाँ देखोगे तो यहाँ भी एट टर्म्स होंगी। यहाँ भी कितनी टर्म्स होंगी? एट। यहाँ भी एट टर्म्स होंगी। कैसे होंगी देखो जरा। फोर्टी फाइव के बाद तुम लोग देखोगे तो fifty, fifty five, sixty, sixty five, seventy, seventy five, eighty, समझ पा रहे हैं? एट्टी फाइव। तुम लोग देखेंगे यहाँ भी कितनी टर्म्स होंगी? एट टर्म्स होंगी। खुशबू यहाँ तक बात क्लियर है?
Yes sir.
अब तुम देखो जरा, जैसे इधर साइन स्क्वायर फाइव है तो इधर देखेंगे साइन स्क्वायर एट्टी फाइव है, और हमने अभी सीखा क्या कि sine square A plus sine square B कितना होगा? वन। अगर ए प्लस बी कितना हो? नाइनटी, तो इसकी वैल्यू वन हो जाएगी। वैसे ही इधर साइन स्क्वायर टेन है तो इधर इससे पहले कितना रहा होगा? साइन स्क्वायर एट्टी रहा होगा। तो वैसे ही टेन और एट्टी मिला के कितना बना देंगे? वन। तो ये जो एट टर्म्स हैं, इन एट टर्म्स का मतलब तो एट पेयर हो गया। एट टर्म्स का मतलब तो कितना हो गया? एट पेयर हो गया। और एट पेयर के साथ क्या बचा हुआ है? Sine square forty five. Eight pairs की वैल्यू तो एट हो गई, और साइन फोर्टी फाइव कितना होता है? One by root two. तो इसका आंसर कितना बनेगा बच्चे? Eight one by two. बताओ कुछ वो समझे या नहीं? कोई भी सिंगल डाउट अगर मन में है तो पूछो, ऐसे मत सोचो दूर बैठ के पढ़ रहे हो। कोई भी सिंगल डाउट है तो बच्चे पूछो।
Yes sir, आ गया समझ।
समझ आ गया? ये पेयर वाली कहानी समझ में आ गई?
Yes sir.
आगे बढ़ाऊं क्या इससे?
Yes sir.
चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बोर्ड पे लिख रहा हूं मैं, जवाब देने की कोशिश करना। इसका आंसर देना खुशबू क्या बनेगा? कोशिश करो ट्राई करने का, देखो हो पाएगा क्या।
सर आंसर वन है।
आंसर वन हो सकता है बच्चे। कैसे सॉल्व किया है?
सर जो साइन, सर आपने sine theta plus sine square theta है उसको सॉल्व किया है पहले।
अच्छा, बिल्कुल वन ही है। मैं एक बार सॉल्यूशन करके दिखा देता हूँ। इसको हम कह सकते हैं साइन थीटा और ये हो गया one minus sine square theta. तो ये बनेगा साइन थीटा और one minus sine square theta क्या होता है बच्चे? कॉस स्क्वायर थीटा। ठीक है, क्योंकि one minus sine square theta cos square theta होता है, क्योंकि तुम्हें पता ही है कि sine square theta plus cos square theta क्या होता है? वन। तो अगर कोई हमसे पूछे साइन स्क्वायर थीटा तो तुम कह दोगे one minus cos square theta, और कोई हमसे कहे कॉस स्क्वायर थीटा तो तुम कह दोगे one minus sine square theta. ठीक है, अब यहाँ से आगे थोड़ा सा ध्यान देना। हमें पता चला साइन थीटा बराबर कॉस स्क्वायर थीटा है, तो ये जो हमें फाइंड करना है ये तो कॉस स्क्वायर थीटा है और इसको हम लोग कहते हैं कॉस स्क्वायर थीटा का भी स्क्वायर, क्योंकि पावर फोर है। और ये जो कॉस स्क्वायर थीटा है इसकी वैल्यू कितनी है? साइन थीटा। तो यहाँ तो हम पुट कर सकते हैं साइन थीटा और यहाँ भी हम पुट करेंगे साइन थीटा। तो तुम इसको जरा थोड़ा सा देखेंगे तो ये बनेगा साइन थीटा और ये बन जाएगा साइन स्क्वायर थीटा। तो ये बच्चे वही आ गया जो शुरू में दे रखा है, और शुरू में आ गया तो इसका आंसर कितना है? वन। वन इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा। खुशबू ऐसे ही किया था क्या?
यस सर, ऐसे ही किया था।
बिल्कुल। तो मतलब थोड़ी थोड़ी कहानी तुम्हें आती है, थोड़ी थोड़ी चीजें नहीं आती है, है ना खुशबू?
Yes sir.
चल आगे बढ़ते हैं बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बड़ा फेमस सा क्वेश्चन है, एग्जाम में पूछता है। Five sine theta plus twelve cos theta is equal to thirteen, और हमसे कहेगा कि टेन थीटा फाइंड कर दो, तो क्या खुशबू ये हो पाएगा? आंसर इसके नंबर्स में दे रखे हैं।
आ रहा है इसका आंसर कुछ?
सर इसका आंसर कुछ फाइव थर्टीन ऐसे कुछ करके आएगा।
फाइव थर्टीन क्या आना चाहिए? अच्छा, कुछ अप्रोच समझ में आ रही कैसे करें इसको? देखो मैं समझाता हूँ।
इसमें जैसे जो थर्टीन दे रखा है इज इक्वल्स टू में, उसको नीचे ला करके उसको सबके साथ डिवाइड करके
हाँ हाँ,
फिर उसके बाद जो आंसर आ रहा है उससे हमारा साइन निकल जाएगा, फिर साइन से कॉस और कॉस से टेन।
देखो बहुत सिंपल सी कहानी बताता हूँ बच्चे, कुछ कुछ तुम भी ठीक बता रहे हो, लेकिन एक क्लियर अप्रोच हमारे दिमाग में होनी चाहिए। वो क्लियर अप्रोच मैं बताता हूँ। इस क्वेश्चन में तुम्हें बस एक चीज चेक करनी है कि जो तीन नंबर दे रखे हैं क्या ये ट्रिपलेट है? पहले बताओ तुम लोग समझते हो ट्रिपलेट क्या होता है? कुछ वो ट्रिपलेट वर्ड सुना है कभी, क्या होता है ट्रिपलेट?
यस।
क्या
सर मतलब नहीं पता है।
नहीं पता है? पहले इसका मतलब समझ के आते हैं, क्योंकि हमारा एग्जाम जो है उसमें मेन मुद्दा मैंने बताया टाइम। अब टाइम सेव कैसे होगा? अगर हम ट्वेल्थ क्लास वाला ही मेथड लगाते रहेंगे तो वहाँ तो बहुत ज्यादा टाइम जाएगा। तो हमें ट्रिकी अप्रोच पे जाना होता है। तो ट्रिकी अप्रोच के लिए हमें कुछ कॉन्सेप्ट सीखने होते हैं। तो जैसे मैं ट्रिपलेट का बात करूँ तो एक ट्राइंगल तुमने पढ़ा होगा बच्चे, राइट एंगल ट्राइंगल। एक एंगल 90 होता है, 90 के अपोजिट हाइपोटेनियस, ये बेस और ये परपेंडिकुलर।
ठीक है, तो राइट एंगल ट्राइंगल में तुमने क्या पढ़ा होगा कि हाइपोटेनियस का जो स्क्वायर होता है वो स्क्वायर बराबर होता है perpendicular square plus base square. जैसे मैं कोई साइड कंसीडर करूँ थ्री फोर फाइव, तो तुमने पढ़ा होगा कि ये जो हाइपोटेनियस है ये इसकी लॉन्गेस्ट साइड है, यानी इन तीनों में सबसे बड़ी साइड जो है वो क्या है, लॉन्गेस्ट साइड हाइपोटेनियस है। तो इसकी लॉन्गेस्ट साइड क्या है भाई, एच है। ठीक है, तो जरा ध्यान देना, ये थ्री फोर फाइव है, आ जाओ। अब इसमें क्या है कि अगर मैं फाइव का स्क्वायर करूँ तो ये तो बनेगा ट्वेंटी फाइव, वैसे ही मैं थ्री का स्क्वायर करूँ तो नाइन, फोर का स्क्वायर करूँ तो सिक्सटीन, और सिक्सटीन प्लस नाइन कितना हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, ये भी ट्वेंटी फाइव, ये भी ट्वेंटी फाइव। तो मैं कहना क्या चाह रहा हूँ कि कोई तीन नंबर तुम्हारे पास ऐसे हो कि सबसे बड़े वाले नंबर का जो स्क्वायर है वो बाकी दो नंबर्स के स्क्वायर के सम के बराबर हो। सबसे बड़े वाले नंबर का जो स्क्वायर है वो बाकी दो नंबर्स के स्क्वायर के सम के बराबर हो, तो ऐसी साइडें पक्का क्या होंगी, किसी राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स होंगी। और किसी राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स को ही हम क्या कहते हैं, ट्रिपलेट कहते हैं। तो मैं कह सकता हूँ बच्चे तीन चार पांच क्या है, ट्रिपलेट है। तो ट्रिपलेट मतलब कुछ नहीं, राइट एंगल ट्राइंगल की साइड्स। खुशबू आ रही बात समझ?
Yes sir.
अब ऐसे ही कुछ ट्रिपलेट ना हमें याद रखने पड़ेंगे बच्चे, जो हमारे एग्जाम में हमें बहुत हेल्प करने वाले हैं। जैसे फाइव ट्वेल्व थर्टीन, ये भी तुम्हारे ट्रिपलेट हैं। सिक्स एट टेन, ये भी तुम्हारे ट्रिपलेट हैं। Seven twenty four twenty five, ये भी तुम्हारे ट्रिपलेट्स हैं, ठीक है ना। और एक है एट फिफ्टीन और सेवनटीन। ये कुछ ट्रिपलेट्स हैं जो तुम्हें याद रखने पड़ेंगे, जो कैलकुलेशन में हेल्प करेंगे। अब किसी भी ट्राइंगल में अगर तुम्हें दिखे कि राइट एंगल ट्राइंगल है, तो राइट एंगल ट्राइंगल में तुम लोग ध्यान रखो ये कहानी बनेगी, सही है। और इनको ना बच्चे याद रखना पड़ेगा, बाकी जो हमारी रेगुलर क्लास होंगी तो मैं इनको निकालना भी सिखा दूंगा कि आखिर ये बनते कहाँ से हैं। तो फिलहाल के लिए क्या करो, तुम दिमाग में डालो कि तीन चार पाँच, five twelve thirteen, six eight ten, seven twenty four और एट फिफ्टीन सिक्सटीन, ये सेवन क्या है, ट्रिपलेट्स है। इसमें सबसे बड़ी वाली साइड क्या है, हाइपोटेनियस, और बाकी जो साइड है उनमें एक बेस और एक परपेंडिकुलर। खुशबू आ रही बात समझ?
Yes sir.
अब अगर हमें पहले से पता हो, पहले से पता हो, जैसे फाइव ट्वेल्व थर्टीन था, क्रॉस चेक भी कर सकते हो। थर्टीन का स्क्वायर हो गया वन सिक्सटी नाइन, फाइव का स्क्वायर हो गया ट्वेंटी फाइव, ट्वेल्व का स्क्वायर हो गया one forty four, one forty four plus twenty nine हो गया वन सिक्सटी नाइन, ठीक है। तो हमें पता चला कि हाँ यार पाँच बारह तेरह तो ट्रिपलेट हैं, और अगर हमें पहले से पता हो कि पाँच बारह तेरह ट्रिपलेट है तो सबसे बड़ी वाली साइड तो हाइपोटेनियस है, बाकी में एक बेस है और एक क्या है, परपेंडिकुलर। अब तुम्हें करना क्या था, तुम देखो ये फाइव ट्वेल्व और थर्टीन आ रहा है, ठीक है, ये फाइव ट्वेल्व थर्टीन देख रहे होगे बच्चे, तो ये फाइव ट्वेल्व थर्टीन क्या है, ट्रिपलेट्स हैं। खुशबू आ रही बात समझ?
Yes sir.
अब जब ये ट्रिपलेट होंगे ना बच्चे, तो बस तुम्हें क्या ध्यान रखना है कि साइन के साथ जो भी होगा वो हमेशा परपेंडिकुलर होगा, कॉस के साथ हमेशा बेस होगा, और ये हमेशा हाइपोटेनियस होगा अगर ये ट्रिपलेट है तो। कैसे याद रखोगे? साइन थीटा क्या होता है? परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो sine theta perpendicular upon hypotenuse होता है, तो परपेंडिकुलर हो गया पांच, सही है। तो साइन के साथ जो है वो परपेंडिकुलर, कॉस क्या होता है? बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो कॉस के जो साथ है वो क्या हो गया? बेस, और ये क्या हो गया? हाइपोटेनियस। तो आगे से ध्यान रखना, जब भी साइन और कॉस में क्वेश्चन हो तो साइन के आगे जो है वो परपेंडिकुलर, कॉस के आगे जो है वो बेस। और तुम्हें पता होगा कि टेन थीटा क्या होता है, तो टेन थीटा होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर कितना है? पांच, और बेस कितना है? ट्वेल्व, तो फाइव बाई ट्वेल्व इसका आंसर हो जाएगा। बताओ खुशबू तुम समझे या नहीं?
Sir yes.
ठीक है, इसको मैं और भी डिटेल में तुम्हें एक्सप्लेन कर देता हूँ, लेकिन मैं तुम्हें बता रहा हूँ कि कैसे हम लोग फटाक से आंसर दे देते हैं, टाइम के अंदर हमारा आंसर आ कैसे जाता है। तो वो ट्रिक्स हमारे पास होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट हमारे पास होना चाहिए, चीजें थोड़ी सी क्लियर हमारे दिखनी चाहिए, तभी हम लोग ऐसा आंसर मार्क कर पाएंगे। ठीक है, इसको थोड़ा सा मैं और एलेबोरेट कर देता हूँ कैसा हुआ क्यों। आ जाओ, हम लोग क्या करें, थर्टीन से डिवाइड कर दें जैसे तुम कह रहे थे, तो ये दिखेगा five by thirteen sine theta, ये दिखेगा twelve by thirteen cos theta, और इज इक्वल टू कितना जाएगा वन। और तुम्हें पता है एक बात बहुत अच्छे से कि sine square theta plus cos square theta is equal to कितना होता है वन। तो ये वन कहाँ से रहा है, यहाँ भी वन है और यहाँ भी वन है। तो साइन स्क्वायर थीटा को मैं ऐसे लिख सकता हूँ sine theta into sine theta, इसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ cos theta into cos theta, और इक्वल टू कितना वन।
अब देखो कॉस तो यहाँ है ही, साइन तो यहाँ है ही, तो ऐसा हो सकता है कि ये sine theta five by twelve thirteen हो। और क्रॉस चेक करने का तरीका क्या होता है, साइन को देंगे तो ये थीटा हो गया, ये परपेंडिकुलर हो गया, ये हाइपोटेनियस हो गया, और इसको सॉल्व करेंगे तो ट्वेल्व बनेगा। साइन को तुम मान लोगे और कॉस को सॉल्व करोगे तो ये ट्वेल्व बाई थर्टीन ही बनेगा, और जो कि है। लेकिन ये बनेगा बच्चे तभी जब ये ट्रिपलेट होंगे। अब किसी को करके तो दिखाना नहीं है कि मैं पूरा गुलाबी पेन लेके बैठ जाऊं, नीला पेन लेके बैठ जाऊं, इसे सजाता रहूं, नहीं। अब मुझे तो बात समझ में आ गई कि हाँ ऐसा ऐसा अप्रोच पूरी चलेगी, तो बस मुझे अब क्या देखना है कि जब भी ऐसा क्वेश्चन हो तो मुझे देखना है क्या ये ट्रिपलेट है। अगर ये ट्रिपलेट है तो साइन के साथ वाला परपेंडिकुलर, कॉस के साथ वाला बेस, और इधर जो होगा वो हाइपोटेनियस। ठीक है, ये कहानी अपनी बनेगी, आगे से तुम लोग ध्यान रखना। ठीक है बच्चे, डन, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। अब कोई भी क्वेश्चन आए, जैसे अब कोई भी क्वेश्चन आए बच्चे, वो कहने लगे eight sine theta plus fifteen cos theta is equal to seventeen, और हमसे कहने लगे कि साइन थीटा ही बता दो, तो क्या बच्चे आंसर मार्क कर पाओगे?
सर अगर ये तीनों ट्रिपलेट हैं तो इनका आंसर निकल जाएगा।
हाँ निकल जाएगा। और ये तीनों ट्रिपलेट ही हैं। एक तो याद करा दूंगा मैं, नहीं तो निकालने की ट्रिक सिखा दूंगा, नहीं तो क्रॉस चेक कर लेते हैं। ये हाइपोटेनियस होना चाहिए, तो सेवनटीन का स्क्वायर कितना बनेगा, टू एट्टी नाइन। ये एट होना चाहिए, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, ये पंद्रह है तो पंद्रह का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव, और two twenty five plus sixty four को ऐड करोगे तो टू एट्टी नाइन ही बनेगा। तो यानी पक्का ये क्या है बच्चे, ट्रिपलेट्स है। खुशबू आ रही बात समझ?
Yes sir.
ठीक है, तो ये ट्रिपलेट है। बाकी इसको और शॉर्ट में करना मैं सिखा दूंगा, बाकी मैं ये भी बता दूंगा इसको फाइंड कैसे करते हैं, ठीक है ना। ये याद हो जाएंगे जब हम लोग रेगुलर पढ़ रहे होंगे। अब तो हमें समझ ही आ गया कि आठ पंद्रह सत्रह तो ट्रिपलेट है, और मैंने बताया जब ये ट्रिपलेट होंगे तो साइन के साथ वाला हमेशा क्या होगा, परपेंडिकुलर, कॉस के साथ वाला बेस, और ये क्या होगा, हाइपोटेनियस। साइन थीटा तुम्हें पता ही है क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर एट और हाइपोटेनियस कितना, सेवनटीन। आई होप तुम्हें बात समझ में आ गई होगी।
Yes sir.
ठीक है, ये छोटी छोटी ट्रिक समझ पा रहे हो गुड़िया?
Yes sir.
तुम्हारे स्कूल का नाम क्या है?
Shaheed Bishan Singh memorial senior secondary school,
अच्छा, कहाँ पे है गुड़िया ये?
Mansarovar garden.
अ, दे- दिल्ली में?
Yes sir.
ओके ओके, ठीक है। तो कितना हो गया बच्चे, एट बाय सेवनटीन। यहाँ तक क्लियर हुआ?
Yes sir.
चलो वेरी गुड। तो ये पूरी अप्रोच तुम्हें समझ में आ गई कि हाँ साइन थीटा कितना हो गया, एट बाय सेवनटीन हो गया। यही छोटी छोटी ट्रिक्स और टेक्निक्स हैं जो हम अपनी क्लास में सिखा रहे होते हैं। इससे आगे बढ़ते हैं, इससे आगे बढ़ते हैं बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसका आंसर बता पाओगे? खुशबू आ रहा है बच्चे आंसर?
यस सर, अभी कर रही हूँ।
ठीक है करो बच्चे।
सर आ गया आंसर।
कितना, क्या आंसर आ रहा है?
सर मेरा आंसर ऐसे आ रहा था जैसे one minus two sine square A cos square A, तो उसको मैंने अ, जो one minus two sine square A है उसको कॉस स्क्वायर ए ले लिया।
हम्म, तो फाइनल आंसर क्या बना फिर?
सर अभी तक इतना ही किया मैं।
तुम्हारे साथ क्या है बच्चे, तुम फिफ्टी परसेंट ठीक चल रहे हो और फिफ्टी परसेंट तुम्हें काम करने की जरूरत है। ठीक है ना। फॉर्मूले वगैरह तुम्हें आते हैं, अप्लाई करना तुम्हें आ रहा है, अच्छी बात है। बस जरूरत है सही गाइडेंस की और सही अप्रोच की। ठीक है ना। और पढ़ने में ठीक ही लग रहे हो, हो जाएगा। अब इसको थोड़ा सा ना, हमें थोड़ा सा विजन देखना पड़ेगा, थोड़ा क्लैरिटी लानी पड़ेगी चीजों को देखने में कि हम लोग कैसे विजुअलाइज करें और कैसे फटाक से आंसर दें। तो इस क्वेश्चन को जब ऑब्जर्व करोगे तुम, तो इसमें बच्चे कुछ ज्यादा करना ही नहीं था। अगर तुम एक चीज पे गौर करो, इसको सॉल्व करो, तो क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं खुशबू, साइन स्क्वायर थीटा का स्क्वायर, क्या इसको ऐसे लिखा जा सकता है?
Yes sir.
और बच्चे एक फॉर्मूला तुम्हें अच्छे से पता होगा कि A square minus B square क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। खुशबू पता होगा ये तो।
Yes sir.
तो इसको जरा देखना क्या लिखेंगे बच्चे, sine square theta A plus B और ए माइनस बी करेंगे तो sine square theta minus cos square theta और is equal to one by two. बच्चे इसकी वैल्यू क्या होती है? इसकी वैल्यू कितनी, कितनी होती है इसकी वैल्यू?
One. One.
वन। तो इसकी जगह वन पुट कर दो और ये हमारा बचा sine square theta minus cos square theta. तो फाइनली क्या बन गया, sine square theta minus cos square theta equal to one by two. और खुशबू जरा देखना हमसे पूछ क्या रहा था,
Yes sir. Same.
यही पूछ रहा था ना। तो कितना आंसर बन गया इसका, one by two. One by two इसका आंसर आ जाएगा। ऐसे हमें चीजों को क्लैरिटी से देखना पड़ेगा, ऐसे हमें चीजों को समझना पड़ेगा। समझ आई बच्चे बात?
Yes sir.
ठीक है, यानी तुम देख रहे हो बहुत मुश्किल काम कुछ नहीं है, बस थोड़ा सा क्लैरिटी की जरूरत है। कैसे फॉर्मूला अप्लाई करना है, कैसे सॉल्व करना है, बस हमें थोड़ा सा देखना पड़ेगा, चीजों को समझना पड़ेगा। बाकी तुम देख रहे हैं बहुत मुश्किल काम कुछ नहीं है।
ठीक है। तो बेसिकली मैं तुम्हें बता दूँ, NDA का पूरा सिलेबस मैं ही कराऊँगा मैथ्स का। ठीक है। सिलेबस का आइडिया मैंने तुम्हें दे ही दिया। तुम लोग इलेवन ट्वेल्थ में जितना मैथ्स पढ़ाए बच्चे वो, और कुछ एक पोर्शन नाइन टेंथ का, ये हमें सारा कवर करना रहेगा। रही एग्जाम को क्रैक करने की बात, तो हमें क्या है, जो तुम्हारे मेथड्स है ना, जो तुम ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हो पूरा डिटेल में, वो डिटेल मेथड की बजाय हमें थोड़ा शॉर्ट अप्रोच पे जाना पड़ेगा, चीज़ों में थोड़ी सी क्लैरिटी लानी पड़ेगी। और बहुत मुश्किल एग्जाम नहीं है, तुम कर जाओगे। कोई क्वेरी है क्या मैथ्स को लेके किसी भी तरीके की?
सर अभी तक तो नहीं।
अच्छा, और भी किसी एग्जाम को लेके और भी कोई क्वेरी दिमाग में चल रही हो?
सर अभी मेरे को इसी एग्जाम के बारे में पूरी डिटेल इंफॉर्मेशन चाहिए ताकि मैं समझ पाऊँ।
अच्छा अच्छा, तो डिटेल इन्फॉर्मेशन जैसे?
सर इस एग्जाम के बारे में जैसे मेरे को कुछ अभी आइडिया नहीं है इतना, नॉर्मल ऊपर ऊपर से ही है।
अच्छा अच्छा, एक तो बच्चे देखो, इस एग्जाम के बाद तुम्हें पता है जॉब कहाँ लग रही होती है? जो अपनी तीन फोर्सेस होती हैं, ठीक है, आर्मी, एयरफोर्स और नेवी। तो आर्मी, एयरफोर्स और नेवी में जो अच्छी पोस्ट होती है, ठीक है ना, जो अच्छी पोस्ट होती है वहाँ से हम लोग डायरेक्ट इसमें NDA से वो सिलेक्ट कर रहे होते हैं, लेफ्टिनेंट वाली जो पोस्ट होती है। ठीक है। बाकी सिलेबस वगैरह का तुम्हें आइडिया है ही, फिजिक्स पूछेगा, मैथ्स पूछेगा, जीएस पूछेगा, ठीक है ना। बाकी जब अपनी नेक्स्ट क्लास होगी ना, तो मैं पूरा सिलेबस स्लाइड करके, स्लाइड पे उसको पूरा मार्क करके किसकी क्या वेटेज है वो मैं तुम्हें पूरा डिटेल में समझा दूँगा। ठीक है। बाकी तुम समझ ही पा रहे होगे कि इसमें हम फोर्सेस में जा रहे होते हैं, अच्छी खासी जॉब होती है, अच्छी खासी जॉब प्रोफाइल होती है।
Okay sir.
और सिलेबस वगैरह और एग्जाम का जो पैटर्न है उसके बारे में मैं मैथ्स के बारे में तो बता ही चुका हूँ, मल्टीपल चॉइस एग्जाम होता है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन के चार ऑप्शन दिए होते हैं, उसको हम लोग सॉल्व कर रहे होते हैं। एग्जाम निकालने का फंडा यही है मेन, कि चीज़ों को टाइम के अंदर सॉल्व कैसे किया जाए। ठीक है। बाकी जब अपनी नेक्स्ट क्लास होगी तो मैं एक डिटेल पूरा तुम्हें बता दूँगा सारे ही सब्जेक्ट का, कि किस टॉपिक की क्या वेटेज है, कहाँ से कैसे पढ़ना चाहिए और क्या इसका जॉब प्रोफाइल है। ठीक है।
Okay sir.
ठीक है ना। तो बाकी बेफिक्र रहो और न, पढ़ने में ठीक ही लग रहे हो बच्चे, अगर अच्छे मेहनत करोगे तो क्वालिफाई कर जाओगे, कोई बहुत बड़ा इशू नहीं है। ठीक है, चलो नेक्स्ट अपनी जब क्लास होगी, जब मुलाकात होगी, ठीक है खुशबू।
Yes sir.
चलो बाय बच्चे।
Thank you sir.